जब भी घर में नई कोई वस्तु आती है तो न सिर्फ उसकी पूजा की जाती है बल्कि उस पर नींबू मिर्च भी टांगे जाते हैं ताकि नजर ना लगे। ठीक ऐसे ही जब कोई नया वाहन हम खरीद कर लाते हैं तब उस वाहन के भीतर की तरफ नींबू और मिर्ची टांगते हैं। इसके अलावा नए वाहन में पहली बार यात्रा शुरू करने से पहले वाहन के टायर के नीचे नींबू रखा जाता है। आइए जानते हैं कि आखिर क्यों नए वाहन के टायर के नीचे नींबू रखा जाता है। साथ ही जानेंगे कि नींबू रखने से कौन से लाभ व्यक्ति को प्राप्त होते हैं और इसका तरीका क्या है। नए वाहन के टायर के नीचे क्यों रखना चाहिए नींबू? नींबू का संबंध शुक्र और चंद्रमा से माना गया है। जहां एक ओर नींबू का खट्टापन शुक्र ग्रह को संबोधित करता है तो वहीं नींबू में मौजूद रस चंद्रमा का प्रतीक माना जाता है। नींबू नकारात्मकता को काटने में बहुत कारगर सिद्ध होता है। वहीं ज्योतिष शास्त्र में ऐसा माना गया है कि किसी भी नई वस्तु के आसपास नकारात्मकता सबसे ज्यादा होती है। ऐसे में नई वस्तु के पास नींबू रखने से उसके आसपास मौजूद नकारात्मक ऊर्जाएं दूर हो जाती हैं। साथ ही शुक्र और चंद्रमा की स्थिति कुंडली में और भी मजबूत हो जाती है। ठीक ऐसे ही नए वाहन के टायर के नीचे भी नींबू रखा जाता है। विशेष तौर पर यात्रा पर जाने से पहले नए वाहन को नींबू के ऊपर से निकाला जाता है ताकि बुरी नजर ना लगे। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि यात्रा पर निकलने से पहले नए वाहन के नीचे नींबू दबाने से यात्रा सफल होती है। यात्रा में किसी प्रकार की कोई बाधा भी नहीं आती। आपको बताते चलें कि नए वाहन के नीचे नींबू कुचलकर निकलने से यात्रा का लक्ष्य पूरा होता है। यात्रा शुभता के साथ संपन्न होती है और साथ ही यात्रा से कुशलतापूर्वक व्यक्ति घर लौट आता है। Video desk, Jeevanjali dot com.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।